नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
jac board inter commerce और आर्ट्स का रिजल्ट 31 मई को। Jharkhand अधिविद्य परिषद की ओर से मैट्रिक और इंटर साइंस का रिजल्ट जारी कर दिया गया है। अब इंतजार है इंटर कॉमर्स और आर्ट्स के परिणाम का। बताया जा रहा है कि मई महीने में ही इंटर कॉमर्स और आर्ट्स के रिजल्ट जारी होंगे। सूत्रों का कहना है कि रिजल्ट 31 मई को जारी किए जा सकते हैं। बता दें, Jharkhand में परीक्षा देने वाले स्टूडेंट को अपना रिजल्ट देखने के लिए कहीं जाने की जरूरत नहीं है। जैक रिजल्ट डॉट कॉम या फिर jac dot N I C dot in और jac dot jharkhand dot G O V dot in पर रिजल्ट देख सकते हैं। Jharkhand में मैट्रिक व इंटर साइंस के रिजल्ट जारी होने के बाद खराब रिजल्ट वाले 11 जिलों के शिक्षा पदाधिकारी को शो कॉज जारी किया गया। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के सचिव के रवि कुमार की ओर से भेजे गए पत्र में कहा गया है कि कुछ जिलों का रिजल्ट अपेक्षा अनुरूप नहीं है। जैक के आधिकारिक वेबसाइट के अलावा भी कई ऐसे साइट है जहां बच्चे अपना रिजल्ट देख सकते हैं। Jharkhand के आठ लाख छियासठ हजार किसानों को नहीं मिल पाएगी चौदहवीं किस्त की राशि। Jharkhand के करीब आठ लाख छियासठ हजार किसानों को प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना का लाभ लेने में वंचित रह पाएंगे। इन किसानों का ई केवाईसी, डीबीटी और भूमि का सत्यापन नहीं हो पाया है। बैंक से ई केवाईसी नहीं हो पा रहा है। इस कारण राज्य के किसान प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि की चौदहवीं किस्त लेने से वंचित रह जाएंगे। बता दें, राज्य में प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि लेने के लिए इकतीस लाख से अधिक किसान निबंधित हैं। किसानों को हरेक किस्त में दो हज़ार रुपये दिया जाता है। भारत सरकार ने किसानों को ई केवाईसी, डीबीटी और भूमि सत्यापन करने को कहा है। तीन से चार दिनों के अंदर पूरे देश के किसानों की प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि की चौदहवीं किस्त की राशि जारी होने वाली है। इसमें केवल साढ़े तीन लाख भूमि सत्यापन का मामला अटका हुआ है। इनके लिए जिलों को पाँच दर्जन से अधिक बार पत्र लिखा गया। कृषि विभाग बार बार जिला के उपायुक्तों से आग्रह कर रहा है, इसके बावजूद इस दिशा में कोई विशेष पहल नहीं हुई है। धनबाद में हाई टेंशन तार की चपेट में आकर आठ की मौत। Jharkhand के धनबाद में हाई टेंशन तार की चपेट में आकर आठ मजदूरों की मौत हो गई, कई गंभीर रूप से घायल भी हैं। मिली जानकारी के मुताबिक सभी मृतक मजदूर हैं जो धनबाद और गोमो स्टेशन के बीच निश्चितपुर रेल फाटक के पास पोल लगाने का काम कर रहे थे। पोल लगाने के दौरान ये सभी पच्चीस हजार वोल्ट के हाई टेंशन तार की चपेट में आ गए। घायलों में कई लोगों की स्थिति नाजुक बनी हुई है और मृतकों का आंकड़ा बढ़ भी सकता है। हादसे के संबंध में मिली जानकारी के मुताबिक धनबाद रेल मंडल के हावड़ा नई दिल्ली रूट में धनबाद गोमो स्टेशन के बीच निश्चितपुर रेल फाटक के पास पोल लगाने का काम किया जा रहा था। यह कतरास रेलवे स्टेशन से महज एक किलोमीटर की दूरी पर है। यहाँ पोल लगाने के दौरान रेलकर्मी पच्चीस हजार वोल्ट की हाई टेंशन तार की चपेट में आ गए और जान गंवा बैठे।
Jharkhand के सरकारी शिक्षक फिर आंदोलन की तैयारी कर रहे। Jharkhand प्रदेश संयुक्त शिक्षक मोर्चा की बैठक रविवार को हुई। इसमें शिक्षकों के गृह जिला स्थानांतरण के लिए आंदोलन करने का आह्वान किया गया। इस मौके पर शिक्षकों के गृह जिला स्थानांतरण पर चर्चा की गई। मोर्चा के संयोजक विजय बहादुर सिंह ने कहा है कि सरकार शिक्षकों के गृह जिला स्थानांतरण को लेकर गंभीर नहीं है। आज तक केवल आश्वासन मिला है। वर्ष 2015-16 में हुई शिक्षक नियुक्ति प्रक्रिया में विसंगति के कारण शिक्षक गृह जिला में नियुक्ति नहीं हो सके। उन्होंने शिक्षकों को अंतर जिला स्थानांतरण का एक अवसर देने की मांग की। बैठक में निर्णय लिया गया है कि इस संबंध में जल्द ही मोर्चा का प्रतिनिधिमंडल शिक्षा सचिव से मिलेगा। अंतर जिला स्थानांतरण की प्रक्रिया जल्द शुरू नहीं होने पर शिक्षक आंदोलन करेंगे। तीस इकतीस मई को आंधी, बारिश और वज्रपात का येलो अलर्ट जारी। Ranchi समेत Jharkhand के कई जिलों में कल से दो दिन आंधी बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। बारिश से जहां राहत की उम्मीद है, वहीं आंधी से क्षति का भी अंदेशा है। भारतीय मौसम विभाग ने 30 और 31 मई के लिए आंधी बारिश का येलो अलर्ट जारी किया है। इसमें राज्य के उत्तर पूर्वी के जिलों देवघर, धनबाद, dumka, गिरिडीह, गोड्डा, जामताड़ा, पाकुड़, साहेबगंज, वहीं दक्षिण भाग के पूर्वी व पश्चिमी सिंहभूम, सिमडेगा, सरायकेला, खरसावां के अलावा मध्य भाग में Ranchi के अलावा बोकारो, गुमला, हजारीबाग, खूंटी व रामगढ़ में मेघ गर्जन, वज्रपात के साथ साथ ही हवा चलेगी। हवा की रफ्तार तीस से चालीस किलोमीटर प्रति घंटा रह सकती है। वहीं Jharkhand के कुछ इलाकों में हल्की बारिश भी हो सकती है। इकतीस मई के बाद अगले पाँच दिनों तक अधिकतम तापमान में चार से पाँच डिग्री तक बढ़ोतरी हो सकती है। Ranchi पटना के बीच अब जून में चलेगी वंदे भारत एक्सप्रेस। Ranchi पटना के बीच चलने वाली वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन अब जून में चलेगी। इस ट्रेन को पहले 25 अप्रैल से चलना था, लेकिन यह तारीख पार हो गई। रेलवे सूत्रों का कहना है कि ट्रेन का कुछ काम पूरा नहीं होने के कारण यह ट्रेन अपनी समय पर नहीं चल पाई, लेकिन यह अब जून में चलेगी। इसको लेकर तैयारियां चल रही है। जून में यह ट्रेन कब से चलेगी इसका ऐलान तो अभी नहीं किया गया है, नहीं अभी तक इसके तय स्पीड को लेकर ही कुछ अपडेट किया गया। रेलवे सूत्रों का कहना है कि यह दोनों सवाल का जवाब शीघ्र ही दे सभी को दिया जाएगा। रेलवे की ओर से ट्रेन के नए समय पर परिचालन को लेकर तैयारी तेजी से चल रही है। इसके रूट से लेकर वॉशिंग को भी ठीक किया जा रहा है। श्रावणी मेले की तैयारी पर असर। श्रावणी मेले की तैयारी के लिए विभागों को समय पर फंड नहीं मिल रहा है। नगर निगम व पीआरडी को छोड़कर एक भी विभाग को फंड का आवंटन नहीं हुआ है। नगर निगम को छः करोड़ व पीआरडी को दो करोड़ रुपए का आवंटन हुआ है, लेकिन कांवरियों की सुविधा के लिए स्वास्थ्य विभाग, पीडब्ल्यूडी, पीएचडी, गृह विभाग, ऊर्जा विभाग से अब तक फंड नहीं मिल पाया। समय पर फंड नहीं मिलने पर इन विभागों द्वारा मेले की तैयारियों पर असर पड़ सकता है। मेला क्षेत्र की कई सड़कों का काम पीडब्ल्यूडी से कराई जानी है। वहीं स्वास्थ्य विभाग से दवाइयाँ समेत अस्थायी अस्पताल, पीएचडी के कांवरिया पथ व बीएड कॉलेज में शौचालय व पेयजल आपूर्ति का काम कराया जाना है।
पलामू के सरईडीह जंगल में गोली लगने से हिरन की मौत। पलामू जिले के तरहसी प्रखंड के सरईडीह जंगल के झरना छठ घाट पर पानी की तलाश में भटक कर पहुंचे हिरन को अज्ञात लोगों ने गोली मार दी। वन सुरक्षा समिति के अध्यक्ष सुरेश यादव और चरवाहा महेश भूया से मिली सूचना के आधार पर वनकर्मी मौके पर पहुंचे और हिरन का इलाज शुरू किया, लेकिन हिरन की मौत हो गई। रविवार को हिरन के शव का पोस्टमार्टम मनातू में कराया गया, जिसके बाद उसे दफना दिया गया। वन कर्मियों के अनुसार हिरन नर था और उसकी उम्र करीब तीन वर्ष थी। जानकारी के अनुसार अज्ञात लोगों ने जब हिरन को गोली मारी तो फायरिंग की आवाज़ सुनकर पास के मजदूर चरवाहा महेश भूया मौके पर पहुंचा। उसने देखा कि जमीन पर पड़ा हिरन तड़प रहा था। उसने तत्काल वन सुरक्षा समिति अध्यक्ष सुरेश यादव को सूचित कर मौके पर बुलाया। हथियार बरामद करने पीएलएफआई सुप्रीमो दिनेश को खूंटी लेकर पहुंची एनआईए की टीम। पीएलएफआई सुप्रीमो दिनेश गोप को एनआईए की टीम अपने साथ लेकर खूंटी जिला के रनिया पहुंची है। दिनेश गोप की निशानदेही पर भारी संख्या में हथियारों का जखीरा बरामद की संभावना जताई जा रही है। जानकारी के मुताबिक एनआईए के पूछताछ में दिनेश गोप ने रनिया क्षेत्र में हथियार छुपाकर रखने की बात कबूली है, लेकिन कहाँ छुपाई है इस बारे में दिनेश ने कहा है कि उसे मालूम नहीं है। दिनेश गोप ने कहा है कि उसे जगह ध्यान में नहीं है कि उसने हथियार किस स्थान पर डंप किए हैं। एनआईए के साथ भारी संख्या में पुलिस की टीम रनिया के सुदूर इलाके में अभियान चला रही है। दिनेश गोप से पूछताछ के बाद मिली जानकारी के बाद एनआईए ने गुमला जिला के कामदारा इलाके के जंगल में भारी मात्रा में गोला बारूद बरामद किया है। दो बहनों ने साध्वी दीक्षा ग्रहण कर सन्यासी जीवन को अपनाया। जैनियों के विश्व प्रसिद्ध तीर्थ स्थल समेत शिखर जी मधुबन के तलेटी तीर्थ कोरिया भवन में 29 मई को दीक्षा समारोह का आयोजन किया गया। बता दें कि तपागच्छ समुदाय के गच्छाधिपति जैनाचार्य रामचंद्र सूरीश्वर समुदाय के परम प्रभावक शिष्य जैनाचार्य विजय मुक्ति प्रभ सूरीश्वर, आचार्य विजय अक्षयभद्र सूरीश्वर व आचार्य विजय पुण्यप्रभ सूरीश्वर की उपस्थिति में कार्यक्रम का आयोजन किया गया था। पिछले दो दिनों से जारी अनुष्ठानों के बीच मधुबन के तलेटी में दीक्षा समारोह को लेकर भव्य शोभा यात्रा निकाली गई। शोभा यात्रा ने पूरे समेत शिखर मधुबन का भ्रमण किया। गाजे बाजे के साथ निकले शोभा यात्रा में दीक्षा लेने वाली मुंबई की दोनों चचेरी बहनें उन्नीस वर्षीय दर्शी कुमारी और पंद्रह वर्षीय देसना कुमारी भी शामिल हुई थी। बाबा का शीघ्र दर्शनम होगा महंगा, विशेष दिनों में लगेंगे एक हजार रुपये। उपायुक्त मंजूनाथ भजंत्री ने मंदिर में चल रहे कार्यों के अलावा सरदार पंडों की संख्या और सुविधा को लेकर उनतीस मई को बाबा बैद्यनाथ मंदिर पहुंचकर सुरक्षा व विधि व्यवस्था का जायजा लिया। उपायुक्त ने बाबा मंदिर से निकलने वाली नीर को फिल्ट्रेशन कर इसका उपयोग करने को लेकर किए जा रहे कार्यों का निरीक्षण किया। नीर को बर्बाद होने से बचाने के उद्देश्य से आधुनिक तकनीकी से उसे रिसाइकल कर उसकी ब्रांडिंग करने का निर्देश दिया।
उपायुक्त ने श्रद्धालुओं की सुविधा को ध्यान में रखते हुए शीघ्र दर्शन शुल्क की राशि को बढ़ाने से जुड़े बिंदुओं पर भी चर्चा की और जानकारी दी कि आम दिनों में 500 और विशेष दिनों में 1000 शीघ्र दर्शन की राशि निर्धारित की गई। इसके अलावा राजकीय मेला और मंदिर आने वाले श्रद्धालुओं की लगातार बढ़ती संख्या और उन्हें मिलने वाली सुविधा को बेहतर करने के कार्यों पर चर्चा की। मौके पर सीओ सुनील कुमार, मुख्य प्रबंधक रमेश आदि मौजूद थे। अट्ठाईस सौ नवासी प्राथमिक शिक्षकों को विभिन्न ग्रेड में मिलेगी प्रोन्नति। जिले के प्राथमिक विद्यालय में कार्यरत प्राथमिक शिक्षकों को विभिन्न ग्रेड में प्रोन्नति मिलेगी। इसको लेकर जिला प्रशासन अट्ठाईस सौ नवासी शिक्षकों की वरीयता सूची जारी की है। बता दें कि शिक्षकों की नियुक्ति तिथि, विद्यालय में योगदान देने की तिथि और लोक सेवा आयोग के अनुशंसा पर नियुक्ति शिक्षकों में मेधा क्रमांक के आधार पर अट्ठाईस सौ नवासी प्राथमिक शिक्षकों की वरीयता सूची बनाई गई है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल के बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.